जी हाँ दोस्तों, आज हम आपको बहुत बड़ी खबर के बारे में बताने वाले हैं। जो भी Nfl के स्टूडेंट्स हैं, जो भी National Fertilizer limited के जो ऑनलाइन फॉर्म भरे थे और आज जो फर्स्ट शिफ्ट जो एग्ज़ाम दिए हैं, उनका exam cancel कर दिया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, आप लोग सही सुन रहे हैं। National Fertilizer limited का एग्ज़ाम आज से शुरू था, जो कि Nfl, इनका जो फर्स्ट शिफ्ट वालों का एग्ज़ाम जो है उन्हें कैंसिल कर दिया गया है। अब ये कैंसिल टेक्निकल इशू के कारण किया गया है या कुछ और, तो ये सारी खबर हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और वीडियो वायरल भी हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, वीडियो वायरल भी हो चुका है। हम लोग, हम अभी आपको वीडियो भी दिखाएंगे लाइव, ठीक है। देखिए ये फोटो जो है वहीं का है, हम ये भी दिखाने वाले हैं आपको। अब बच्चे आगे क्या करें, तो इस वीडियो में हम आपको सारी खबर के बारे में बताने वाले हैं, क्या अब एग्जाम होगा या नहीं। जी हाँ फ्रेंड्स, ये भी बच्चों का क्वेश्चन बन रहा है और 100% प्रूफ के साथ हम बताना चाह रहे हैं कि ये जो खबर हम आपको बताने वाले हैं ये बिल्कुल सही है। और Cutoff के बारे में बत, में भी बताने वाले हैं। जो नेक्स्ट शिफ्ट वाले, सेकेंड शिफ्ट वाले बच्चे हैं, उनका हम लोग Cutoff भी बताने वाले हैं और उससे बाहर Cutoff नहीं जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि एग्जाम का लेवल बहुत ही टफ था। तो उससे पहले हम बताने वाले हैं कि जो जिन बच्चों का exam cancel कर दिया गया उनका चलिए हम लोग अभी प्रूफ दिखाने वाले हैं और लाइव प्रूफ हम दिखाने वाले हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको Nfl से रिलेटेड मिल जाएगी। तो आप लोग बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखिए और बीच में अगर आपको छूट जाएगा तो बाद में फिर आप बोलिएगा कि आप ये नहीं बताए वो नहीं बताए, तो हम आपको सारी खबर के बारे में बताने वाले हैं इस वीडियो में। और हम ये भी आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाले हैं कि फर्स्ट शिफ्ट वालों का exam cancel हो गया है। लेकिन आपके ये क्वेश्चन आता होगा कि नोटिस अभी तक क्यों नहीं आया है, तो चलिए हम आपको ये भी अभी दिखाएंगे। और जो भी नए हमारे यूट्यूब चैनल पे हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब के बगल में बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा चैनल है जिसकी मदद से आपको Nfl हो या कोई भी एग्जाम रिलेटेड, ठीक है, आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, वो भी प्रूफ के साथ, ठीक है। तो चलिए हम लोग आप आपको लाइव प्रूफ दिखाते हैं कि एग्जाम क्यों कैंसिल कर दी गई है, ठीक है। और क्या अब एग्जाम होगा इसका या नहीं होगा, क्या सेकेंड शिफ्ट वालों का भी exam cancel होगा या नहीं होगा। तो चलिए हम लोग सारी खबर इस Nfl से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में समझ में आ गया होगा कि फर्स्ट शिफ्ट वालों के साथ क्या हुआ है, ठीक है। इस कारण से हम बताए हैं कि कैंसिल कर दिया जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, उनका exam cancel कर दिया जाएगा। और हम इसमें बात करने वाले थे कट ऑफ़ के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स बार बार बच्चे लोग कमेंट कर रहे थे हमारे वीडियो पर कि कट ऑफ़ के बारे में भी बताइए। तो इसमें हम आपको सारी इन्फॉर्मेशन के बारे में बताने वाले हैं। तो देखिए, हम लोग बताए थे कि आपको इसके बारे में भी बताएँगे फ़र्स्ट शिफ्ट वालों के लिए। तो आप देख चुके हैं किस प्रकार वहाँ पे हुआ था। इससे हंड्रेड परसेंट हम बोल सकते हैं कि ये जो एग्ज़ाम होगा पक्का कैंसिल होगा, क्योंकि एट्टी परसेंट बच्चा वहाँ पे एग्ज़ाम नहीं दिए हैं। जो भी बच्चे एग्ज़ाम नहीं दिए हैं वो तो कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। देखिए, वहाँ के जो कंट्रोलर थे वही बोल दिए थे कि आपके यहाँ मैसेज चला जाएगा क्योंकि exam cancel कर दिया गया है। अगर ऐसा नहीं होता है, ठीक है तो ये एट्टी परसेंट वाले बच्चे कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो कैंसिल नाइन्टी नाइन परसेंट कन्फर्म है कि कैंसिल होगा ही होगा, ठीक है। मॉर्निंग टाइम तक आपको मैसेज चला जाएगा। और हम इस पर बात करने वाले हैं कट ऑफ़ के बारे में, जो बच्चे बार बार क्वेश्चन पूछ रहे थे इसमें कट ऑफ़ के बारे में। तो देखिए, इस बार क्या हुआ है कि इस बार बहुत ही टफ क्वेश्चन पूछा गया था। जी हाँ फ्रेंड्स, इस बार बहुत ही टफ पेपर था, ठीक है, जिसके कारण हम बताने वाले हैं कि इसका जो कट ऑफ़ जाने वाला है वो कट ऑफ़ वो कट ऑफ़ मिनिमम जो देखिए merit list के लिए अगर हम लोग बात करें तो 150 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें से जो भी बच्चे अगर 125 ला लिए, ठीक है, उनका तो 100 परसेंट चांस है, होगा ही होगा, ठीक है, 100 परसेंट चांस है। अगर हम लोग 90 परसेंट की बात करें तो 90 परसेंट में जो भी बच्चे अगर 95 मार्क्स ला लिए, ठीक है, 95 मार्क्स, उनका भी 90 परसेंट चांस है कि हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट शिफ्ट वालों को अगर कैंसिल नहीं कर, कैंसिल हो गया तो 95 परसेंट चांस है कि हो ही जाएगा, क्योंकि फर्स्ट शिफ्ट में कुछ ही बच्चे एग्जाम दिए थे, 10-15, वो थोड़ा इधर उधर करके भी बना चुके हैं, बना लिए थे। तो अब देखिए हम हम लोग बात करने वाले हैं नाइन्टी परसेंट चांस है हो जाएगा, क्योंकि एक ही एग्जाम है इसलिए कट ऑफ थोड़ा हाई जाएगा ही। अगर हम लोग बात करें कि सेफ जोन वालों के लिए 80 परसेंट में अगर हम लोग बात करें, देखिए इसमें अभी तक का जो कट ऑफ है वो 80 परसेंट से ज़्यादा नहीं लिया जाता है, सॉरी 80 परसेंट नहीं, 80 मार्क्स से ही ज़्यादा नहीं लिया जाता है, ठीक है, 80 मार्क्स से ज़्यादा नहीं लिया जाता है। तो इस बार भी उम्मीद है कि अगर 80 मार्क्स की अगर हम लोग बात करें तो 80 मार्क्स में ही सिलेक्शन, जिन बच्चों का अगर 80 मार्क्स आ रहा है तो उनका सिलेक्शन उम्मीद है कि तय हो जाएगा, ठीक है। और इसमें नॉर्मलाइजेशन भी होने की उम्मीद शायद है, ठीक है, क्योंकि जैसे ही ऑनलाइन एग्जाम हुआ, सीबीटी में हुआ, तो ऑनलाइन नॉर्मलाइजेशन होगा ही होगा। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इस पर अच्छे से एनालिसिस करके बताएंगे। तो आज के लिए इतना ही, और जो भी नए बच्चे हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।